लिक्विड को रिधिल के आधा ये-R1 ए आरवन केमिकाली बात्रूम के लिए यूज होता है ये-R2 ए डस्टिंग करने के लिए ये-R3 ग्लास क्लीणर है आरःफोर उड़ पॉड़िश करने के लिए ये-R5 एयर फ्रेशनर है और ये R7 hard stain remove हो और ये oily, oily निकलने के लिए जिदर oil भी लेगो करें, यो grease cutter बोलते इसको अभी उसके duster देखो, जो color है same duster वैसी use करने का है yellow color है तो yellow red है तो red है blue color है तो blue है, yellow है तो yellow है air freshener को जरूद नहीं, duster की direct spray कर सकते same duster race ही use करने के आपको, अभी इसको हम लोग academy set करेंगे जब आप chemical use करते हो तो आपको gloves use करने के बाद ही chemical को touch करने का नहीं तो नहीं करने का, तो अभी इसको academy set करेंगे ये R1 ये, R2, ये R3, ये R4, R5 ये रफ्रेशनर हो और ये R6 चेक हमेगल हो गए, ये caddy हो गए, कैड़ी में और कैसा मना आए जासे, दो ब्रश आएगे, दो ब्रश इस साइड में रफदेद ए, ये बाटड़ का ब्रश है और ये चोटा ब्रश ये सींग के लिए, जब क्लीन करेंगे तो आपको दिखाएंगे, दो ब्रश है और ये यह डबलूसी का ब्राश है, कवर को फिक्स कर दो, मैं चाहिं इक डबलूसी कवर्ण है, यह सेट अप हो गया, और यह छोटा सा ब्राशी, प्लोर ब्रश किदर गया फ्लोर ब्रश रेडवाला यह फ्लोर स्कर्प करने के ब्रश हार्ट ब्रश यह कैड़ी का सेटप हो गया पूरा कैड़ी आपको पता हो गया भी कौन सा केमिकल किदर यूज़ करने का और सेम डस्टर सेम कलर पर देखो अभी यलो है तो यलो पर यलो जो सेम कलर जो लिकुट का कलर है सेम डस्टर है तो यह कैड़ी सेट हो गया तो आपको दिखाएंगे बातरूम कैसे क्लिन करते हैं कौन सा केमिकल किदर होता है किदर यूज़ होता है वो एक के बाद एक दिखाए करेंगे